टीम इंडिया ने 180 रन से हरा कर पाकिस्तान को पहली बार चेंपिन्स टॉफी पर कबजा कर लिया विराट कोली ने फाइनल में टॉस जीत कर पहले बॉलिंग का फैसला किया पाकिस्तान ने 50 ओवर में 4 विकेट खोकर 338 रन मनाए चौते होवर में जस्परीद बुमरा ने की बॉल पर फरक जमन विकेट के पीछे धोनी को कैज दे बेटे लेकिन ये नो बोल हो गई उस वक्त जमन महज 3 रन पर खेल रहे थे नो बोल फेकना टीम इंडिया के लिए बड़ी गलती साबित हुई जमन ने इसका फाइदा उठाया और करियर की पहली सेंचुरी लगाई आईए जानते हैं वो पांच कारण जिनों जिनकी वज़े से टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा पहला कारण इंडियन बॉलर जल्दी नहीं दिला पाई ब्रेक्थू जस्प्रीद बुमरा, आर अश्विन, रविंदर जडिज और हार्दिक पांडिया जैसे स्पेसलिस्ट इंडियन बॉलर शुरुवाद ने विकिट ही नहीं ले पाई मैच के शुरू से भी पाकिस्तान बैट्समैन हावी रहे और पहले विकिट के लिए ही सेंचुरी पाटनर्शिप हो गई इसके अलावा पाकिस्तान ने दूसरे विकिट के लिए 72 और पांचे विकिट के लिए 71 रन की साजेदारी भी की दूसरा गारण कई आसान मौके गावाए पूरे टूर्नमेंट की तरफ फाइनल में भी टीम इंडिया की फिल्डिंग खराब रही 12 ओवर तक भारत ने दो रन आउट और एक आउट का मौका गावा दिया टीम के लिए सबसे बड़ा जटका जस्पीत बुम्रा की वो नोबल रही जिसमें उन्होंने सेंचरी लगाने वाले फरक जमान को विकिट ले लिया था लेकिन वो नोबल साबित भी ये इंसिडेंट पाकिस्तान की इनिंग के चोथे ओवर में हुआ जब बुम्रा ने अपने ओवर की दूसरी बॉल पर जमन को विकिट के पीछे दोनी के हाथों कैच करवा दिया था लेकिन ये नोबल निकली और जमान आउट नहीं हो पाए इस जीवन दान के वक्त वो तीन रन ही बना कर खेल रहे थे बाद में उन्होंने 114 रन की इनिंग खेली तीसरा कारण था कि भुबनेश्वर को छोड़ सभी इंडियन बॉलर रहे फ्लॉप पाकिस्तान के खिलब भुबनेश्वर कुमार को छोड़ दिया जाए तो सभी इंडियन बॉलर्स फ्लॉप रहे बुबनेश्वर ने 10 ओवरों में महतर 44 रन देकर एक विकेट लिया उन्होंने 2 मेडन ओवर भी किये उनका एकनोमिक रेट काफी किफाई थी रहा 4.40 रहा चौथा का रन था टॉप ओर्डर का फ्लॉप होना 339 रन के टारगेट का पीछा करतेवे रोई शर्मा, शिखरदवन, विराट कोली, युवराज सिंग और MS दोनी जैसे दिगजो से भरा टीम इंडिया का टॉप ओर्डर सूपर फ्लॉप रहा पिछले 5 विकेट 54 रन पर ही गिरा दिये इन 5 में से सबसे ज़्यादा 22 रन युवराज सिंग ने बनाए अंत में हर्दिक पांडियान ने जरूरी अच्छी बैटिंग की और 43 गेंदों में 76 रन बनाए अपने इनिंग में उन्होंने 4 चौके और 6 चके लगाए पांचवा कारण था मुहमद आमिर और हसन अली की अटैकिंग बैटिंग पाकिस्तान के लिए मुहमद आमिर मैच विनिंग बॉलर रहे आमिर ने ही टीम इंडिया के पहले 3 विकेट चटका है जिसमें रोही शर्मा, सिखरदवन, विराट कोली शामिल रहे आमिर ने 6 ओवर में 16 रन देकर 3 विकेट जटके दो मैडन ओवर के साथ उनकी एकनॉमी 2.66 रही हसन अली ने 3 विकेट लिए टीम इंडिया को 30.3 ओवर में समेटने में एहम भूमी का निबाई आली ने 6.3 ओवर बॉलिंग कराते हुए 19 रन दिये उन्होंने भी एक मैडन ओवर निकाला 2.92 उनका एकनॉमी रेट रहा तो ये थे भारत के हारने के महत्पून पांच कारण और भी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले